नमस्कार मित्रों, अध्यापक भर्ती परीक्षा दो हज़ार तेईस के लेवल वन का दूसरा टॉपिक है अपना भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। इस टॉपिक्स को बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, लेकिन उत्तर जो आपका है सही करने का सबसे सटीक तरीका यही है कि इसमें फिक्स चीजें हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं है, छोटा सा टॉपिक है, पर हाँ नंबर दिलाने वाला टॉपिक है। एक बार इसको दिमाग में सेट कर लो, बिल्कुल सामान्य सी चीज़ हो जाएगी। भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन, फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस, बिल्कुल सरल सा टॉपिक है। और फिर इसके बाद में टॉपिक समझाने के बाद में मैं प्रश्न उत्तर लेकर आया हूं, ताकि आप आराम से उसको अपना आंकलन कर लो कि साहब मेरा प्रश्न सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो नौ टॉपिक नौ कक्षा के तहत अपना आज का टॉपिक है भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। सबसे पहली बात है कि भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन क्या चीज होती है। अपने आप सामान्य भाषा में समझो कि भौतिक परिवर्तन क्या है। माना कि मैंने किसी भौतिक परिवर्तन और दूसरा है रासायनिक परिवर्तन, नाम से पता चल रहा है। देखो, भौतिक का मतलब होता है जो बाहर की चीज दिख रही है, रंग रूप अवस्था, उसमें कोई परिवर्तन हो रहा हो, लेकिन जिस चीज से वो बना है उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा हो, भौतिक परिवर्तन। लेकिन जिस चीज से बना है वही परिवर्तित हो जाए, रासायनिक परिवर्तन। यानी केमिकल रूप में कोई चेंजेस हो रहा है, रासायनिक परिवर्तन, लेकिन बाहरी रूप से कोई चेंज हो रहा है, भौतिक परिवर्तन, फिजिकल चेंजेस। एक लड़का था, मैंने थप्पड़ लगा दी, थप्पड़ लगाई, थप्पड़ लगाने पर क्या हुआ, गाल लाल हो गया, लेकिन थोड़ी देर बाद में वापस ठीक हो गया, भौतिक परिवर्तन। लेकिन थप्पड़ लगाने पर उसको गुस्सा आया, गुस्सा आने पर उसके हार्मोन ग्रंथियां वगैरह हार्मोन स्रावित की, केमिकल में चेंज आया, रासायनिक परिवर्तन। थप्पड़ लगाया, भौतिक परिवर्तन, गुस्सा आया कैसा था, रासायनिक परिवर्तन। ठीक बात है। अब देखो तो भौतिक परिवर्तन कैसा है साहब, भौतिक अवस्थाओं में परिवर्तन करता है, जैसे रंग, रूप, अवस्था। ये क्या करता है, ये रासायनिक संगठन में परिवर्तन करता है। रासायनिक संगठन में क्या करता है, परिवर्तन करता है। ठीक है जी, ये दो बातें तो अपन ने क्लियर हो गई। फिर अपन बात करते हैं, माना कि आपने किसी पानी को उबाला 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 और उसके ऊपर ढक्कन रख दिया, तो जो पानी की बूंदें उस ढक्कन के नीचे चिपक गई, चिपकने पर वो पानी में बदल गई वापस। भाई पानी था, उसको उबाला, उबालने पर वाष्प में परिवर्तित हुआ, फिर आपस आपने उसको क्या किया, ढक्कन के चिपकाई तो पानी की बूंदें वापस बन गई, यानी पानी से वापस पानी बन गया, भौतिक परिवर्तन है। यानी आप एक चीज को समझिए कि जिस चीज को वापस प्राप्त कर सकते हैं भौतिक परिवर्तन, जिसको वापस प्राप्त नहीं कर सकते रासायनिक परिवर्तन। दो चीजें यहां समझिएगा, एक चीज होती है उत्कर्मणीय, उत्कर्मणीय, और दूसरी होती है अनुत्कर्मणीय। अनुत्कर्मणीय, उत्कर्मणीय यानी रिवर्सिबल, रिवर्सिबल, और दूसरा होता है इरिवर्सिबल, रिवर्सिबल। रिवर्सिबल या उत्क्रमणीय चीज क्या होती? माना कि ये वस्तु है, इसको मेरे को यहां ले जाना है, तो मैंने यहां लेके गया, यहां ले जाने के बाद मैं वापस इस वस्तु को यहां लेके आ गया। मतलब जिस चीज से कोई वस्तु चेंज होकर दूसरी चीज में बदली है और उस दूसरी चीज से वापस पहली वाली वस्तु बना सकता हूं तो उत्क्रमणीय है। यानी प्रारंभिक अवस्था को यदि प्राप्त कर ले, प्रारंभिक अवस्था को पुनः प्राप्त कर ले तो कैसी है? उत्क्रमणीय। लेकिन प्रारंभिक अवस्था पर वापस पर प्राप्त ही नहीं कर पाए, अनुत्क्रमणीय। माना कि कोई चीज ये प्रारंभिक अवस्था है और फिर ये क्या है? अंतिम अवस्था है, अंतिम अवस्था है या फिर उत्पाद है कोई। यदि इस अंतिम अवस्था से वापस प्रारंभिक अवस्था प्राप्त हो जाए तो, तो उत्क्रमणीय है। यदि इस प्रकार से प्राप्त नहीं हो तो अनुत्क्रमणीय, यानी प्रारंभिक अवस्था प्राप्त ही नहीं हो। अब आप कहोगे सर कैसे? तो देखो, <clears throat> माना कि पानी था, उसको पानी को मैंने बर्फ बना दिया, क्या बर्फ से वापस पानी बना सकता हूं? बिल्कुल बना सकता हूं, इसका मतलब उत्क्रमणीय परिवर्तन है। और मैंने दूध था, उस दूध को जमा दिया, दही जम गया, क्या दही से वापस दूध बन सकता है? नहीं बन सकता, इसका मतलब अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है। तो यहां अपने समझने लायक बात यह है कि भौतिक परिवर्तन किस प्रकार के होते हैं साहब? उत्क्रमणीय परिवर्तन होते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस होता है। जबकि ये जो रासायनिक परिवर्तन होता है ये अनुत्क्रमणीय या इरिवर्सिबल परिवर्तन होता है। फिर आगे क्या चीज, माना कि कोई रबर था, उस रबर को मैंने टाइट से खींचा, खींचे मैंने वापस छोड़ दिया, छोड़ने पर वापस अपनी स्थिति में आ गया, भौतिक परिवर्तन। मतलब सीधी सी बात है, जिसके कारण जिसके कारण परिवर्तन हो रहा है, जिसके कारण परिवर्तन हो रहा है उसे हटाने पर उसे हटाने पर पुनः वस्तु की प्राप्ति हो जाए, पुनः वस्तु की प्राप्ति हो जाए। मतलब जिस चीज के कारण परिवर्तन हो रहा है उसे हटा दो। मतलब जैसे मैंने रबर खींचा तो खींचने पर क्या किया, जो बल लगा उस बल को मैंने हटा दिया, वापस वो वस्तु मिल गई, रबर वैसा वैसा बन गया, तो तो कैसा है, भौतिक परिवर्तन। और पुनः प्राप्ति हो ये जरूरी नहीं है। इस रासायनिक परिवर्तन में जिस वस्तु के कारण परिवर्तन हो रहा है वो उससे वापस वस्तु प्राप्त हो ये जरूरी नहीं है, तो पुनः प्राप्ति नहीं होती है सामान्य तौर से। ठीक है जी। <clears throat> तो क्या होता है, पदार्थ में केवल भौतिक परिवर्तन या फिजिकल चेंजेस, फिजिकल चेंजेस में क्या होता है, पदार्थ की केवल भौतिक गुण जैसे अवस्था, रंग, गंध आदि में परिवर्तन होता है, वो भौतिक परिवर्तन। जबकि रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन से बनने वाले पदार्थ रासायनिक गुणों एवं उसके संगठन में पदार्थ से पूर्णतः क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। मतलब जिस चीज से बने हैं उस चीज से वो क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, तो रासायनिक परिवर्तन है।
परिवर्तन का कारण हटाने पर यह पुनः प्रारंभिक अवस्था प्राप्त हो जाती है, इसका मतलब ये अस्थायी परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन, अस्थायी परिवर्तन, उत्क्रमणीय परिवर्तन और किस प्रकार का होता है, नए पदार्थ का निर्माण नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जैसे बर्फ से जल बना तो जल वापस बर्फ बन सकता है, कोई नया पदार्थ नहीं बन सकता इससे। तो इस भौतिक परिवर्तन से नए पदार्थ नहीं बनते। आप एक समझ सामान्य तौर समझो, आटा लो, आटा को भिगो, भिगोने पर वो है तो आटा ही, उसका क्या बनाया आपने, रोटी बनाई, फिर भी आटा ही है वो, मतलब वो भौतिक परिवर्तन है। यानी आटे से आपने आटे को गूंदना, आटे से लोई बनाना कैसा है, भौतिक परिवर्तन। लेकिन आटे से रोटी बनाने के बाद में आपने सेक ली, सेकने के बाद में वो कैसा रासायनिक परिवर्तन है। यदि सीधी सी बात है, मोमबत्ती जल रही है तो जलना तो मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन, लेकिन मोमबत्ती जो मोम पिघल रहा है, पिघलने पर क्या है, भौतिक परिवर्तन। तो पिघलना भौतिक परिवर्तन, जलना रासायनिक परिवर्तन। ठीक है, तो कुछ चीजें और, एक कागज लो, कागज को मोड़ दो, मोड़ने पर भौतिक परिवर्तन, लेकिन कागज को जला दो, रासायनिक परिवर्तन। और चीज सब्जी लो, सब्जी में आप क्या करो, सब्जी को कई दिनों तक बना के छोड़ दो, सड़ गई सब्जी, सड़ना रासायनिक परिवर्तन, क्योंकि सड़ने के बाद पुनः स्थिति प्राप्त नहीं होती, पुनः ताजी नहीं हो सकती। एक बल्ब है, जला दो उसको, वापस बुझा दो, भौतिक परिवर्तन, क्योंकि बल्ब वैसा का वैसा रहा। जो चीज में कोई चेंज नहीं, भौतिक परिवर्तन। जिस चीज में पूर्णतः चेंज हो जाए, रासायनिक परिवर्तन। कांच टूट गया, भौतिक परिवर्तन, क्योंकि है तो वो कांच ही, भाई कांच टूटने पर भी कांच ही रहा है, तो भौतिक परिवर्तन। और सुनो, कोई लोहा है, उस लोहे पर जंग लग गया, रासायनिक परिवर्तन। क्यों? क्योंकि जंग लगा हुआ लोहा पहले जैसा लोहे की जैसा नहीं हो सकता। तो ये कैसे हैं, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। तो लोहे पर जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। क्यों? क्योंकि ये परिवर्तन स्थायी होते हैं और सामान्य तौर से प्रारंभिक पदार्थ की पुनः प्राप्ति नहीं की जा सकती है। तो ये रासायनिक परिवर्तन। तो रासायनिक और भौतिक समझ में आया। भौतिक का मतलब बाहरी रंग रूप अवस्था, अस्थायी परिवर्तन, पुनः प्राप्ति हो जाती पदार्थ की। उत्क्रमणीय होता है, यानी पहले जो पदार्थ होगा उसको वापस बदल सकते हैं, बनने वाले पदार्थ को वापस पहले वाले पदार्थ में बदल सकते हैं। लेकिन रसायन में एक बार बन गया जो बन गया, पहले वाली चीज की प्राप्ति नहीं होती है। एग्जाम्पल देखो, अब आप एग्जाम्पल से ही प्रश्न आता है। <clears throat> पहला है भौतिक परिवर्तन, उदाहरण देखियो। पहला है ठोस मोम का पिघलना। मामा की मोमबत्ती है, मोमबत्ती जल रही है तो जलने के बाद उसको पिघल रही है, पिघलने पर क्या वो मोम है, वो तो है तो मोम ही, इसका मतलब उस चीज में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, इसका मतलब कैसा है, भौतिक परिवर्तन है। उस मोम, पिघले हुए मोम से वापस मोमबत्ती बना सकते हैं अपन। चीनी शरबत का, चीनी से शरबत का निर्माण, पानी है, उस पानी में आपने शक्कर घोल दी, अब वो है तो शक्कर ही, इस पानी को गर्म करके वापस शक्कर मिला दो, वापस शक्कर बन जाएगी। एक और चीज ध्यान रखना, कोई आप मिश्र धातु होता है, जैसे पीतल हुआ, कांसा हुआ, उस मिश्र धातु में भी धातु पूर्ण रूपेण घुलता नहीं है, धातु को वापस अलग कर सकते हैं, इसका मतलब भौतिक परिवर्तन है। तो मिश्र धातु भी भौतिक परिवर्तन होता है। <clears throat> चीनी से शरबत का निर्माण या पानी के अंदर नमक का घुलना भौतिक परिवर्तन, बर्फ का बनना और पिघलना ये भी भौतिक परिवर्तन है। एक और चीज सुनो, माना कि कोई जल है, उस जल से बर्फ बना, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? जमना, जल का जमना या हिमन या फ्रीजिंग। इस बर्फ का वापस जल बन गया यानी पिघलना, बर्फ पिघला है तभी तो बना। अब क्या हुआ, इस जल को वापस क्या किया आपने, भाप में बदल दी यानी वाष्प में बदल दिया, इसको बोलते हैं वाष्पन। क्या इस वाष्प को वापस जल में बदल सकते हैं? बिल्कुल बदल सकते हैं। जैसे आप भाप को देखो, भाप के ऊपर ढक्कन रखो, भाप को ठंडी कर दो, वापस पानी बदल जाएगा। इसको बोलते हैं संघनन, कंडेंसेशन, कंडेंसेशन। कई बार क्या होता है, जो ठोस चीज होती है, कोई भी सीधी सी बात ठोस चीज होती है, <clears throat> जैसे कोई कपूर ले लो, कपूर की गोली होती है, ओडोलिल होती है जो अपन बाथरूम में लगाते हैं, तो वो क्या करती है, ठोस सीधे ही गैस में बदलती है। आपने सुना होगा कि जो कपूर की गोली होती है अच्छी खुशबू देती है, वो पानी में नहीं बदलती, सीधे ठोस से किस में बदलती, गैस में, यानी कपूर सीधा गैस में बदलती है। इसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन। ऐसी प्रक्रिया जिसमें ठोस सीधा गैस में बदलता है उसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन, सब्लिमेशन। ये सब के सब परिवर्तन कैसे होते हैं? वाष्पन, संघनन, पिघलना, जमना, हिमन, ऊर्ध्वपातन, ये सब के सब भौतिक परिवर्तन होते हैं। कैसे होते हैं साहब? भौतिक परिवर्तन होते हैं, क्योंकि पदार्थ तो वही रहेगा, पदार्थ की मात्रा में, पदार्थ के संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो ये सब भौतिक परिवर्तन है। जल का वाष्पीकरण यानी पानी उड़ रहा है तो भौतिक परिवर्तन है तो पानी। संघनन, पानी वापस, भाप वापस पानी बन रहा है, संघनन। आयोडीन एवं कैम्फर का ऊर्ध्वपातन, मतलब सीधी सी बात है, कपूर की गोली है गैस में बदल रही है, उसमें द्रव में नहीं बदलती है, वो ऊर्ध्वपातन भी क्या है, भौतिक परिवर्तन। बिजली के बल्ब का जलना एवं बुझना, गंधक का यानी सल्फर का पिघलना, पोटेशियम नाइट्रेट का पानी में घुलना, ये सब के सब क्या है, यानी पानी में घुलना हुआ, चाहे ऊर्ध्वपातन हुआ, संघनन हुआ, वाष्पीकरण हुआ, पिघलना हुआ, बनना हुआ, निर्माण हुआ, मतलब किसी भी चीज का, जैसे नमक, नमकीन पानी का निर्माण हुआ, पानी का मिट्टी से जड़ तक रगों तक पहुंचने, वाष्पोत्सर्जन हुआ, ये सब के सब भौतिक परिवर्तन है। कुछ और चीजें भी सुनो आप, किसी चीज का टूटना, कांच का टूटना, पत्थर का टूटना भौतिक परिवर्तन है। गर्म होना, <clears throat> पानी का उबलना, पानी का गर्म होना कैसा है, भौतिक परिवर्तन है। वाष्पीकरण, पानी को उबालने पर भाप में बदलना कैसा है, वाष्पीकरण भौतिक परिवर्तन है। उबलना, पिघलना, <clears throat> बर्फ का पिघलना, मोम का पिघलना, किसी अन्य आइसक्रीम का पिघलना भौतिक परिवर्तन है। यानी ताप में परिवर्तन होना भी कैसा है, भौतिक परिवर्तन है। संघनन मतलब भाप है, वाष्प है, उसका वापस पानी में बदलना संघनन। पायसीकरण यानी बड़ी बूंदों का छोटी बूंदों में बदलना, जैसे वसा का पायसीकरण, वसा होती, वसा का पाचन होता है, पाचन होने पर उस प्रक्रिया को बोलते हैं पायसीकरण, यानी वसा का बड़े बड़े टुकड़ों का छोटे छोटे टुकड़ों में टूटना पायसीकरण, वो भी क्या है, भौतिक परिवर्तन। आसवन, पानी का उबाल कर वापस शुद्ध पानी प्राप्त करना आसवन। ऊर्ध्वपातन, ठोस का सीधे गैस में बदलना कैसा है, भौतिक परिवर्तन। जमना यानी फ्रीजिंग, पानी का बर्फ के रूप में जमना भौतिक परिवर्तन। ये सब के सब भौतिक परिवर्तन है। आओ रसायन, ये जैसे देखो मेल्टिंग ऑफ आइस यानी बर्फ का पिघलना, पानी का उबलना, किसी कांच का टूटना, अंडे का टूटना, कागज को समेटना, <clears throat> किसी लकड़ी को तोड़ना, ये सब भौतिक परिवर्तन है। आओ रासायनिक परिवर्तन की बात करते हैं। <clears throat> कोई भी धातु है, कोई भी धातु है उसको जला रहे हो, मतलब मैग्नीशियम धातु उसको जला रहे हो। अब ये चीज और ध्यान रखना, धातु का जलना अलग चीज है, क्योंकि जलने में एक चीज ये ध्यान रखना, जैसे जलने में ताप आ जाए मतलब धातु का गर्म होना भौतिक परिवर्तन है, लेकिन धातु को गर्म होने के बाद में उसकी पूरी की पूरी संगठन का परिवर्तन होना वो क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। तो जैसे मैग्नीशियम का कोई चमकीला तार है, उसको हवा में क्या होता है, वो जल जाता है, तो एक सफेद ठोस पदार्थ में बदल जाता है, रासायनिक परिवर्तन। कार्बनिक पदार्थों का जलकर कार्बन डाइऑक्साइड, लकड़ी जलती है, लकड़ी जलने पर क्या होगी, वो पूरी की पूरी कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड और कोयला बना देगी। सीधी सी बात है, वो क्या है, रासायनिक परिवर्तन। लोहे पर जंग लगना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, कैसा है साहब, रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही जमना रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि दूध से दही जम गया तो दही वापस दूध नहीं बना सकता। चूने पत्थर का चूना बनना, मतलब सीधी सी बात है, ये कैल्शियम कार्बोनेट है, इससे वापस चूना बनना, या चूने से कैल्शियम कार्बोनेट बनना, या चूने का बुझा हुआ चूना बनना, यानी चूने में जैसे ही पानी डालोगे तो बुझा हुआ चूना बन जाएगा, ये सब रासायनिक परिवर्तन है। मरकरी ऑक्साइड पाउडर का गर्म करना, गर्म करने पर क्या होगा, मरकरी ऑक्साइड में बदल जाएगा। डायनामाइट का विस्फोट होना, कोई विस्फोटक पदार्थ है, विस्फोट हो गया, रासायनिक परिवर्तन है। अपघटन होना, सड़ना, किसी सब्जी है सड़ गई, कैसा है? रासायनिक परिवर्तन। और किसी चीज, कागज है, कागज सड़ गया, या कोई जैविक जैसे मानव कोई डेथ बॉडी है, डेड बॉडी है, या कोई पशु है, कोई मर गया है तो सड़ रहा है, तो क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। विघटन, विघटन का मतलब डीकम्पोज होना, वो भी कैसा, सब्जी कई दिनों से पड़ी है, विघटन हो रही है, जीव जंतुओं द्वारा विघटन किया जा रहा है, तो क्या है? रासायनिक परिवर्तन। दहन, दहन का मतलब सीधी सी बात है जलना, मतलब सामान्य समझ लो जलना, वो दहन। लकड़ी क्या है? दहन हो रही है, मतलब लकड़ी क्या होती है? जल रही है, तो इसका मतलब क्या है? रासायनिक परिवर्तन। लकड़ी मतलब कार्बन, कार्बन का जलना भी क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो दहन, जलना, पकना, पकने का मतलब कोई चीज फल है, फल पकना भौतिक परिवर्तन, फल पकना भौतिक परिवर्तन, लेकिन फल को पकाने वाली गैस द्वारा, एथिलीन द्वारा पकाना रासायनिक परिवर्तन। भोजन का पकना रासायनिक परिवर्तन, भोजन का पकना रासायनिक परिवर्तन। किण्वन, किण्वन का मतलब शराब का निर्माण करते हो आप, मतलब किण्वन का अर्थ होता है सड़ना, एक ही बात है सड़ना। किण्वन का मतलब भी सड़ना। किण्वन जैसे सामान्य भाषा में कहते हैं अवायवीय श्वसन होता है जिसमें, तो कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है, अल्कोहल का निर्माण होता है। तो जो बेकरी उद्योग होता है, शराब उद्योग होता है, उसमें किण्वन या फर्मेंटेशन की प्रक्रिया की जाती है। ये सारा रासायनिक परिवर्तन है। अब उनके प्रश्न देखो, अब अपनी तैयारी का आंकलन करो, तैयारी कैसी है आपकी। पहला है क्रिस्टलाइजेशन या क्रिस्टलीकरण का उदाहरण कौन है? रासायनिक अभिक्रिया, भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन या जैविक अभिक्रिया। क्रिस्टलीकरण क्या हो? क्रिस्टलीकरण का मतलब होता है किसी में जल के अणु का जुड़ना, जल के अणु का जुड़ना और क्रिस्टल के रूप में परिवर्तन होना। जैसे आप देखते हो फिटकरी, जंग लगना, ये सब क्या है? जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है, लेकिन जंग के साथ जो पानी जुड़ रहा है उसे क्रिस्टलन हो जाए तो वो अलग चीज है। तो क्रिस फिटकरी है, चाहे अपन धावन सोडा है, मतलब जल की बूंदें जिसके ऊपर केंद्रित हो जाए, जैसे फिटकरी का K two S O four, A L two S O four whole thrice point चौबीस एस टू, ये चौबीस जल के अणु क्रिस्टल के फॉर्म में पाए जाते हैं। यानी जिस चीज का क्रिस्टलन हो जाए, यानी किसी चीज के साथ जुड़ रहे हैं साहब, वो तो अपनी रूप को परिवर्तन नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है वो? इसका मतलब हुआ भौतिक परिवर्तन। तो क्रिस्टलीकरण किसका एग्जाम्पल है? क्योंकि इसमें ये जल जुड़ रहा है, क्या इसके संगठन में कोई परिवर्तन कर रहा है? नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये क्रिस्टलीकरण भौतिक परिवर्तन है। तो क्रिस्टलीकरण किसका एग्जाम्पल है? फिजिकल चेंजेस का एग्जाम्पल है। ठीक है जी। अगला, भौतिक परिवर्तन में क्या क्या बदलते हैं? भौतिक परिवर्तन में क्या बदल सकता है? उसका साइज या आकार बदल सकता है, उसका आमाप, उसका रंग बदल सकती है, उसकी स्टेज बदल सकती है, यानी उपरोक्त सभी भौतिक परिवर्तन बदल सकते हैं। अगला, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? फटाफट आंसर दो, रासायनिक परिवर्तन कौन सा है? पहला है लोहे का जंग लगना यानी संक्षारण, जंग लगना, जंग लगने को बोलते हैं संक्षारण या कोरोशन, इंग्लिश में बोलते हैं कोरोशन। तो लोहे का जंग लगना। दूसरा है भोजन का पकना, पकना, दिमाग पका दिया यार, दिमाग पका दिया, तो ये पकना शब्द कहीं भी मिले ना, इसका मतलब रासायनिक परिवर्तन है। ए और बी दोनों। फिर है परिवर्तन किस कारक पर निर्भर करता है? परिवर्तन किस पर निर्भर करता है? तो परिवर्तन अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, उसकी रूप संरचना में हो सकता है, रंग में हो सकता है, उपरोक्त सभी में परिवर्तन हो सकता है, किसी में परिवर्तन हो सकता है। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? नहीं को पहले गोला कर दो। दूध से दही जमना, कागज का गीला होना, कागज का जलना और गलना और सड़ना। मैं तो फिक्स शब्द कहता हूं, गलना सड़ना कहीं आ जाए, कोई चीज बन रही है वापस उससे नहीं बना पाओ, रासायनिक परिवर्तन, तो ये रासायनिक है। ये जलना रासायनिक है, गलना सड़ना रासायनिक है, लेकिन गीला होना, कागज को वापस सुखा सकते हो, भौतिक परिवर्तन है। ये कौन सा परिवर्तन है साहब? भौतिक परिवर्तन। लोहे पर जंग लगना क्या आवश्यक है? लोहे पर जंग लगने के लिए F E two O three, F E two O three point X S two O, तो ऑक्सीजन है जरूरी, दूसरा जल है यानी नमी है, ऑक्सीजन होना चाहिए, दूसरा नमी होनी चाहिए, लेकिन गर्मी हो ये जरूरी नहीं है, ठंड में भी हो सकता है। तो बी और सी दोनों। रासायनिक परिवर्तन को सही पहचान क्या है? रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है क्या वस्तु रंग बदलती है? नहीं, ये भौतिक परिवर्तन बदलती है। क्या वस्तु का आकार बदलता है? भौतिक परिवर्तन बदल सकता है। यानी आप कोई बड़ा गोल है, गोल धातु, उसको एक लंबा तार बना दिया, भौतिक परिवर्तन है। मतलब उसकी फिजिकल चेंजेस हो रहा है तो भौतिक परिवर्तन है। आमाप बदलना भौतिक परिवर्तन है। कोई नया पदार्थ बन गया, दूध से दही बन गया, रासायनिक परिवर्तन है। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? लोहे में जंग लगना, आयरन का ताप होना यानी गर्म होना, लकड़ी का जलना या एक फल का पकना। फटाफट, फल पकना भौतिक परिवर्तन, क्या सही बात है? फलों का पकना रासायनिक परिवर्तन होगा क्योंकि उसके अंदर क्या हो रही, केमिकल चेंज हो गया है, तो रासायनिक परिवर्तन होगा। फटाफट आंसर दो इसका। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन। लोहे का क्या होना, गर्म होना, क्या गर्म से वापस ठंडा होगा तो भी लोहा ही रहेगा वो तो। लकड़ी का जलना रासायनिक परिवर्तन, पकना रासायनिक परिवर्तन। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? तांबे में जस्ता मिलाकर पीतल बनना यानी मिश्र धातु, दूसरा जल में शक्कर का घुलना, तीसरा कपूर का वाष्पीकरण, कोयले का हीरे में परिवर्तन, उपरोक्त में से कोई नहीं।
देखो पहला है लो तांबे से जस्ता मिला पीतल बनाना, मिश्र धातु बन रहा है ना, तो मिश्र धातु हो तो उसमें हमेशा भौतिक परिवर्तन होगा। तो मिश्र धातु में कौन सा परिवर्तन? भौतिक परिवर्तन। दूसरा, जल में शक्कर का घुलना, शक्कर को वापस प्राप्त कर सकते हो, भौतिक परिवर्तन है। कपूर का वाष्पीकरण, वाष्पीकरण शब्द कहीं भी आए <clears throat> भौतिक परिवर्तन। कोयले का हीरे में परिवर्तन, कोयले में भी कार्बन होता है, हीरे में भी कार्बन होता है, यानी संगठन तो वैसा ही रहा, इसका मतलब भौतिक परिवर्तन है, ये ध्यान रखना। ग्रेफाइट से हीरा बनना भौतिक परिवर्तन है, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं, ये सब के सब उदाहरण किसके हैं? भौतिक परिवर्तन के। ठीक है। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है, केमिकल चेंजेज है? पहला है लकड़ी से फर्नीचर बनाना, लकड़ी है, लकड़ी से फर्नीचर बनाया, रही तो लकड़ी, यानी भौतिक परिवर्तन है। दूसरा है बादलों का बनना, बादल किससे बनते हैं? पानी से। बादल जब बरसेंगे तो भी पानी बनेगा, तो बादलों का बनना भी भौतिक परिवर्तन है। बल्ब का जलना, बल्ब जलेगा बुझाओगे तो भी बल्ब के अंदर जो संगठन है वैसा वैसा है, तो बल्ब का जलना भी क्या है? भौतिक परिवर्तन। लकड़ी का जलना, लकड़ी जलने के बाद वापस लकड़ी नहीं रहती, रासायनिक परिवर्तन। बस, तो ये कौन सा है? रासायनिक परिवर्तन, उसका आंसर होगा डी। तो ये आज के अपन चैप्टर में पढ़े थे रासायनिक और भौतिक परिवर्तन, पूरा आपको समझ में आया होगा, तो इसमें ध्यान रखिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। Thank you very much.